Hello from there, welcome back to my channel Machine and Me. और आज मैं पहुंच चुका हूं बर्धमान में दुग्गर होंडा का गोडाउन पे, और आज बात करेंगे इस बहुत ही हैंडसम बाइक के बारे में जो है Honda CB200X। बात करने लायक बहुत कुछ है, जैसे कि इसका जो नया कलर, ये नया कलर बाय लुक्स इसको बहुत ही एनहेंस कर रहा है। ब्लैक है ये, एक्चुअली इसका जो नाम है वो है पर्ल नाइट स्टार ब्लैक, एक ग्लॉसी ब्लैक पेंट है with new decals, new graphics. तो इसके वजह से इसका जो लुक्स है ओवरऑल ये पहले से एनहेंस हो चुका है। वैसे तो 200 सीसी का जो, अ, बाइक्स है, मतलब जो एक, अ, टूरर बाइक है, एडवेंचर टूरर लुक्स वाला जो बाइक है, अ, उसके हिसाब से देखा जाए तो this the most handsome bike in this market, मुझे ऐसा पर्सनली लगता है। क्योंकि अगर इसके जो कंपटीटर्स है, अगर सीसी के हिसाब से देखा जाए तो वो है हीरो का एक्सपल्स। एक्सपल्स बहुत प्यारा एक बाइक है। एक्चुअली जो पर्पस है उसे बहुत अच्छे तरीके से वो फुलफिल करता है, पर उसका जो लुक्स है समहाउ उस लुक से ज़्यादा इसका लुक्स बेहतर मुझे लगता है। आप लोगों का क्या राय है, इसका लुक्स क्या एक्सपल्स से आपको ज़्यादा अच्छा लगता है, वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना। पर हालांकि इसका जो लुक्स है एडवेंचर टूरर का जैसा, पर बहुत कुछ ऐसे है इस बाइक के अंदर जो इस लुक्स को जस्टिफाई नहीं करता है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। तो शुरू करेंगे इसका जो फ्रंट वाला लुक्स है उससे एंड अंडर फिनिंग से। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे फुल एलईडी हेडलाइट यूनिट है इसका, एक बड़ा सा विंडशील्ड भी है, होंडा का बैचिंग है यहाँ पे, ब्यूटीफुल नया डेकल्स जो मैं बोल रहा था वो है होंडा का ब्यूटीफुल ब्रांडिंग यहाँ पे भी है, एंड गोल्डन कलर का यूएसडी फॉर्क है। ये जो यूएसडी फॉर्क है ये 37 मिलीमीटर डायमीटर वाला है और 130 मिलीमीटर ट्रैवल वाला है। यहाँ पे प्लास्टिक का मड गार्ड आपको मिलेगा एंड यहाँ पे, आ, सिंगल चैनल एबीएस है। यहाँ पे एबीएस फ्रंट के ब्रेक में आपको मिलेगा। ये फ्रंट का जो ब्रेक है, डिस्क ब्रेक है, ये 270 मिलीमीटर का पेटल डिस्क है। और यहाँ पे आपको 110 बाई 70 सेक्शन का 17 इंच वाला एक ट्यूबलेस टायर मिल रहा है। डुअल पर्पस लुक्स के साथ ये आ रहा है और ये एलॉय भी है यहाँ पे, ब्यूटीफुल इसका लुक्स भी है। आ, साइड में आओगे तो आपको यहाँ पे नकल्स गार्ड्स मिलेगा, जिसका जो बिल्ट है ये बहुत अच्छा है, फिल्म से आपको नहीं लगेगा, हालांकि ये प्लास्टिक का है। एंड नकल गार्ड के अंदर ही आपको टर्निंग इंडिकेटर मिलेगा। और इस बाइक में हर एक चीज़ एलईडी वाला है, जैसे कि फ्रंट लाइट हो गया, साइड वाला इंडिकेटर हो गया, हर एक चीज़ आपको यहाँ पे एलईडी का मिलेगा। और आपको यहाँ पे असिस्टेंट स्लीपर क्लच भी मिल रहा है। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ का जो सेक्शन है ये बहुत ही बहुत ही एग्रेसिवली डिजाइन किया गया है। यहाँ पे ये बहुत बाल्की है, लुक्स वाइज ये बहुत अच्छा है। ये प्लास्टिक का है और इस फेशिया के अंदर में आपको 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाएगा।
यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट मिल जाएगा। आ, सीट जो है राइडर के लिए भी अच्छा खासा रूम दे देगा, पिलियन के लिए भी अच्छा खासा रूम आपको प्रोवाइड कर देगा। ये थोड़ा सा आ, जो कुशनिंग है इसका थोड़ा सा हार्डर साइड में है, जो लॉन्ग राइड करने के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पे एक बड़ा सा ग्रैब रेल मिलेगा, ये प्रैक्टिकल है, यूजेबल है, आप इसे आराम से ग्रैब करके बैठ सकते हो। रियर में एक्स शेप का टेल लैंप आपको मिलेगा, देखने में ये बहुत अच्छा लगता है। This a beautiful looks of this tail lamp and यहाँ पे टर्निंग इंडिकेटर भी आपको मिलेगा एलईडी वाला। यहाँ पे ब्यूटीफुल सा कार्बन फाइबर फिनिश आपको मिलने वाला है यहाँ पे। एंड रियर में आओगे तो रियर का जो टायर है ये बाय लुक्स बहुत प्यारा है। अगेन डुअल पर्पस टायर है ये। और यहाँ पे आपको 140 बाई 70 बाई 17 सेक्शन का मिल रहा है टायर। और यहाँ पे आप देख सकते हो 220 मिलीमीटर का पेटल डिस्क है। एंड यहाँ पे आपको मोनोशॉक मिल जाएगा। एक बहुत ही प्यारा सा एग्जॉस्ट भी है यहाँ पे और इसका साउंड कुछ ऐसा है। तो आप लोगों को इसका साउंड कैसा लगा वो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो अभी बात करेंगे इसका सीट हाइट के बारे में। मेरा हाइट है फाइव फीट सिक्स इंच और इसका सीट हाइट है 810 मिलीमीटर। तो मेरे जैसा अगर शॉर्टर राइडर इसके ऊपर बैठेगा तो आप देख सकते हो पैर का कंडीशन कुछ ऐसा है। एज सच मुझे दिक्कत नहीं हो रहा है। अगर आपका हाइट फाइव फीट फोर भी होगा, फाइव भी होगा, मेरे ख्याल से आपको दिक्कत नहीं आने वाला है। और जो चीज़ इस बाइक में सबसे ज़्यादा मुझे प्यारा लगता है वो इसका राइडिंग पोस्चर। ये एक बहुत ही प्यारा राइडिंग पोस्चर है, एक अप राइट राइडिंग पोस्चर है। आप अगर 40 प्लस आपकी एज हो पर आपको कम्यूट करना पड़ता है शहर के अंदर बहुत लंबे समय तक, तो ये राइडिंग पोस्चर आपके बैक के लिए, नेक के लिए बहुत बहुत हेल्पफुल होने वाला है। पर वही एक बात है, आ, इसका जो लुक्स है उसके हिसाब से अगर इसका सस्पेंशन को देखोगे ये तो ये थोड़ा स्टीफ है, तो इन चीज़ों के बारे में बाद में बात करते हैं। और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 167 मिलीमीटर, इसका कर्ब वेट है 147 केजी, मतलब ये लाइटर वेट वाला एक बाइक है। और जब आप इसको शहर में चलाओगे तो ये लाइट भी लगने वाला है क्योंकि इसका बैलेंस बहुत अच्छा है। तो अभी बात करेंगे इसके इंजन के बारे में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक इंजन गार्ड है, इंजन प्रोटेक्टर है, पर ये प्लास्टिक का है। ये जो इंजन है ये बेसिकली 184.4 सीसी का एक इंजन है और ये वाला इंजन से आपको 8500 आरपीएम में 17.2 पीएस का मैक्स पावर मिलेगा और 6000 आरपीएम में 15.9 न्यूटन मीटर पीक टॉर्क भी मिलेगा।
स्विच गियर के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच है, यहाँ पे हैजर्ड का स्विच है, इग्निशन का स्विच है, इस तरह पास स्विच है, upper beam, lower beam, turning indicator, horn का स्विच है और की को डालने के लिए पोजीशन आपको यहाँ पे मिलेगा टैंक के ऊपर एंड एक छोटा सा आपको एक डिस्प्ले मिल जाएगा। छोटा है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं है, side turn by turn navigation भी आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, पर फिर भी जो मिल रहा है उसके हिसाब से देखोगे तो ये बहुत प्यारा है। एक्चुअली प्रैक्टिकल रेगुलर लाइफ में हम लोग को जो कुछ चाहिए सब कुछ आपको मिल जाएगा। आरपीएम मिल जाएगा, odo, speedo, gear positioning indicator and again trip A, trip B, उसके बाद बैटरी वोल्ट, हर एक चीज़ आपको यहाँ से मिल जाएगा टाइम के साथ। तो ये एक अच्छा चीज़ है। और इतने कुछ होने के बावजूद भी इसका जो आस्किंग प्राइस है, मतलब इसका जो एक शोरूम प्राइस है मेरा होम टाउन बर्धमान में, वो है one lakh forty seven thousand four hundred ninety nine rupees. On road price क्या है इस बाइक का, कितना ईएमआई आपको डालना पड़ेगा, डाउन पेमेंट कितना करना पड़ेगा, इन सारे चीज़ों के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दुग्गर होंडा बर्धमान का कॉन्टैक्ट डाल दूंगा। आप बेझिझक कॉल करके सिर्फ इस बाइक के बारे में नहीं, बाकी होंडा का जो प्रीमियम बाइक है उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन आप गैदर कर सकते हो। पर वही बात है, सब कुछ क्या अच्छा है इस बाइक के अंदर? मेरा ख्याल से नहीं। इसका लुक्स बहुत प्यारा है, आ, इसका जो इंजन है ये भी बहुत प्यारा है, पेपे है, बहुत पावरफुल तो नहीं है पर फ्यूल एफिशिएंट भी है। अगर इसके पावर के हिसाब से देखोगे तो लगभग 40 के आसपास का माइलेज ये निकल के आपको दे सकता है। पर दो एक जगह है जहाँ पे मेरे बहुत कंप्लेन है, इसका जो सस्पेंशन है इसके ऊपर, एंड अगेन होंडा के पास वो पॉसिबिलिटीज़ है, वो वो फीचर है, पर होंडा क्यों मुझे पता नहीं इंडियन बाइक मार्केट को इतना नेग्लेक्ट करता है। इस बाइक के अंदर वो पोटेंशियलिटी होने के बावजूद भी होंडा इस बाइक को जो काबिलियत है इस बाइक का उसके हिसाब से फीचर्स टेक नहीं दे रहा है। जैसे कि मेरा एक फार्मूला है टेन ट्वेंटी फार्मूला, अगर उसे होंडा अप्लाई करता है तो मेरे ख्याल से इस बाइक का जो अट्रैक्शन है ये बहुत इंक्रीज हो जाएगा। टेन ट्वेंटी मतलब इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है 167 मिलीमीटर है, इसे 10 मिलीमीटर अगर ज़्यादा कर देता है, मतलब 177 के आसपास कर देता, तो ये और भी बेहतर होता, क्योंकि इसका लुक्स ही एडवेंचर टूरर के जैसा है। और उसके साथ इसका जो सस्पेंशन ट्रैवल है 130 मिलीमीटर, कम से कम इसे 150 करना चाहिए, जैसे कि इसका जो सर्टेन स्टीपनेस है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। अचानक से अगर कोई गड्ढे के ऊपर इस गाड़ी को लेकर पड़ जाओगे थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड में, तो ये बाइक आपको नीचे से बहुत तेज का धक्का देता है, वो मेरा ख्याल से अच्छा नहीं है। तो ये दो चीज़ करने से इस बाइक में जो इनिशियली मेरा ख्याल से जो प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स तो क्या नहीं है, पर इनिशियली जो लिमिटेशन है वो कम हो जाएगा। और इस बाइक का जो प्राइस है, एक शोरूम प्राइस, अगर इसका जो इसका जो बिगर वाला वेरिएंट है, मतलब होंडा का जो बिगर वाला वेरिएंट है थ्री हंड्रेड एफ, उसका अगर एक शोरूम प्राइस को पास साइड बाय साइड रखोगे तो थ्री हंड्रेड एफ इस बाइक से near about twenty two thousand five hundred rupees ज़्यादा है।
तो होंडा के पास वो इंजन है, हालाँकि 300 एफ का इंजन उतना रिफाइन नहीं है, पर फिर भी वो इंजन आपको 25 पीएस का मैक्स पावर, 25 के प्लस न्यूटन मीटर टॉर्क आपको निकाल के देता है। अगर वो इंजन होंडा इस बाइक को दे देता तो मेरा ख्याल से ये कुछ अलग ही बन जाता। तो ये जो दो जगह है मेरा ख्याल से जिसे इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी है, तो इस बाइक का जो फुल पोटेंशियलिटी है उसे अनलॉक किया जा सकता है। आप लोगों का क्या ख्याल है? मेरा जो सजेशन है, मेरा जो सुझाव है, आप लोगों को क्या सही लगता है? आप लोगों को भी क्या ये लगता है ये जो दो एक चीज़ है जो होंडा अगर इसे सुधार लेता तो इस बाइक का जो अपील है ये मार्केट में और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता। तो आप लोगों का राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना और ये कंटेंट, ये बाइक, ये नया कलर आप लोगों को कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना। बहुत ही दूसरे कंटेंट के साथ फिर से आप लोगों के साथ मुलाकात होती है, तब तक के लिए stay fantastic and keep raving, bye bye.